Welcome to Lily artist fabric works. आज मैं पेंट कर रही हूँ लाइट येलो कलर के फैब्रिक पे पेंट। ये है कलर जो मैं यूज़ करूँगी लीव के लिए। आज जो मैं आपको फ्लावर पेंट करके बताने वाली हूँ उसको हम कहते हैं जीनिया। ये zinnia flower है जो कि मैं एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे पेंट कर रही हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं zinnia flower को स्टेप बाय स्टेप हम कैसे पेंट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं उसकी स्टेम को पेंट कर रही हूँ, डंठल जिसको बोलते हैं। अब इसमें क्या है, इसकी जो लीव्स है ये थोड़ा इसका स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट होता है, तो आप ध्यान से देखिएगा किस तरीके से मैंने ड्रॉ किया है, बिल्कुल रियल फ्लावर जैसा होता है उसी तरीके से, और मैं पेंट भी वैसे करूँगी। तो स्टेम के लिए मैंने यूज़ किया है ग्रीन और सैप ग्रीन कलर। मैंने स्टार्टिंग में आपको कलर शो किया है, तो उसमें से वो दो कलर जो है वो हम यूज़ करेंगे। और राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ मैं। नंबर आप थ्री या फोर में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास है। अब मैं लीव को पेंट करना शुरू करूँगी। सबसे पहले सैप ग्रीन कलर लेंगे और उसको नीचे के साइड से लगाएंगे और थोड़ा सा फैलाएंगे। एक बात और ध्यान रखना, सेंटर से लगाएंगे सैप ग्रीन। ये जो लीव है इसका शेड थोड़ा डिफरेंट होता है, ध्यान से देखिएगा। मुश्किल बिल्कुल नहीं, इजी है, बट आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होगी। सेंटर पे हम लगाएंगे सैप ग्रीन, साइड साइड पे ग्रीन कलर, अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें क्या है, ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपको स्मूथ अच्छे से करने आना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से अभी ऊपर के साइड पे मैं कौन सा कलर लगाऊंगी, लाइट ग्रीन। ये आपके पास अगर कलर नहीं है तो आप इसको बना लेंगे वाइट और लाइट ग्रीन को मिक्स करके। और अगर आपके पास कोई पेंट की खाली बॉटल हो तो आप उसमें बनाइएगा, ताकि अगर आपका पेंट बचे तो वो वेस्ट ना हो, आप कहीं कभी और भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पैलेट पे बनाते हैं तो फिर जितना भी एक्सेस बचता है वो सारा तो ड्राई हो जाएगा और वेस्ट हो जाएगा। तो ये आपके ऊपर है, मैंने आपको बता दिया। आप इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। वाइट कलर लेंगे, ऊपर के साइड से हल्का सा लगाएंगे और शेड करेंगे। शेड करने के लिए आप फ्लैट ब्रश यूज़ कर सकते हैं इसमें, देखिए। और अब देखिए मैंने जब वाइट लगा के शेड किया तो नीचे तक आ गया, तो जो सैप ग्रीन मैंने सेंटर से लगाया था वो थोड़ा डल हो गया, तो मैं फिर से हल्का सा लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं लेंगे अब की बार, क्योंकि फैब्रिक पे पहले ही कलर है तो फिर वो एक्सेस होने का चांसेस हो जाते हैं, उससे आपके क्या है ना ख़राब हो जाएगा या थिक हो जाएगा, तो थोड़ा सा लेंगे। फिर हम नेक्स्ट जो लीव कर रहे हैं उसमें आगे के साइड से सैप ग्रीन लगाऊंगी इसी तरीके से। फिर जो साइड का हल्का हल्का पोर्शन मैंने छोड़ा हुआ है वहाँ पे ग्रीन कलर लगाएंगे, सेम जैसे उसमें लगाए थे, बस इसमें अपोजिट करेंगे ऐसा। फिर उसमें हम लगाएंगे लाइट ग्रीन, वाइट लगाते हुए उसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे एकदम स्मूथ। इसकी ब्लेंडिंग हम आगे के साइड से करेंगे इस तरीके से।
क्योंकि डार्क हमने लगाया था तो वो डार्क एक जगह ऐसा कलेक्टेड नहीं दिखना चाहिए। फिर ज़्यादा अगर आपका एकदम ही इनविजिबल हो जा रहा है डार्क कलर तो थोड़ा सा और लगा लेंगे, उसको नीचे के साइड शेड करेंगे। उसके बाद हम थोड़ी सी फिनिशिंग के लिए ज़ीरो नंबर या डबल ज़ीरो का जो आपके पास ब्रश होता है फिनिशिंग का, जो से फिनिश करेंगे और नस भी उसी से डालेंगे। ये ब्रश आपके पास ज़रूर होना चाहिए, मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, डिटेल्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और नस के लिए भी। तो क्योंकि फिर आप इस थ्री फोर नंबर के ब्रश से क्या है, कभी-कभी तो बन जाते हैं, अगर आपका हाथ बहुत ज़्यादा सेट है तो बन जाएगा, बट जो परफेक्शन है, परफेक्शन के लिए आपको चाहिए ज़ीरो नंबर का ब्रश। उससे देखिए बहुत ही अच्छी सी आती है। थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे और आ जाएगा। इसकी नस थोड़ी हम डिफरेंट रखेंगे क्योंकि इसकी जो लीव है ऐसी ही होती है। लीव को पेंट करने के बाद now I am moving toward flower, और फ्लावर में मैं ये सारे कलर यूज़ कर रही हूँ जो स्क्रीन पे मैंने आपको अभी शो किया है। देखिए फ्लावर में क्या है, जो इसके पेटल हैं वो बहुत छोटी-छोटी हैं क्योंकि अब zinnia flower का स्ट्रक्चर यही होता है। इसमें क्या है, आपको शेड बहुत ध्यान से करना है, तो स्टेप वाइज मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले हम पिंक कलर इस तरीके से फिल करेंगे। देखिए इस तरीके से फिल कर लेंगे बहुत ही आराम से। और ये जो लेयर वाइज है हमारी पेटल, तो हम एक लेयर को सबसे पहले पिंक लगाएंगे, सारे में नहीं लगाएंगे। उसके बाद सेकंड लेयर में मैं आपको अभी बताऊंगी, तो आप इस तरीके से लगाएंगे। देखिए, और इसकी जो कंसिस्टेंसी है मेरी परफेक्ट है क्योंकि मैंने इसमें मीडियम पहले से मिलाया है। अगर आपको मीडियम के बारे में डिटेल चाहिए तो बिगनर्स क्लास देखिए, उसमें मैंने आपको दिखाया है। और आपको कलर मिक्सिंग में प्रॉब्लम है या आपको लाइट और डार्क कलर कैसे बनाएं एक दूसरे को मिक्स करके, इसमें कोई भी डाउट है तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बना दी है। तो अभी हम फिल कर रहे थे पिंक कलर, जो कि हमारा था पिंक फोर्टीन कलर का नाम है। और अब हम जो फिल करेंगे वो लाइट पिंक है, उससे भी लाइट। और अगर आपके पास नहीं है तो आप पिंक फोर्टीन में वाइट कलर को मिक्स करेंगे और आपका बन जाएगा। तो अब हम जो अपनी दूसरी लेयर है वो लाइट पिंक से फिल कर रहे हैं, ठीक है। वन बाय वन करेंगे, बहुत ही आराम से बन जाएगा। और अगर आप फ्लैट ब्रश से उतने कॉन्फिडेंट नहीं हैं तो आप राउंड ब्रश यूज़ करिए। वैसे भी पेटल बहुत छोटी है तो आराम से बनेगा। अंदर की दो लेयर को हम पिंक से फिल कर लेंगे और फिर जो हमारी लास्ट बची है जो एकदम छोटी-छोटी पेटल वाली है उसमें हम पिंक के साथ थोड़ा और वाइट लगाएंगे। मतलब वो पिंक तो है लेकिन उसमें वाइट बहुत ज़्यादा दिखना चाहिए, सबसे लाइट होगी हमारी वो वाली पेटल, ठीक है। इस तरीके से फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद।
इसमें हम लेंगे थोड़ा सा वाइट कलर ऊपर से लेंगे और फिर जो हमारी जो पेटल है उसके एक साइड पे हम हल्का हल्का सा ऊपर के साइड पे इस तरीके से जगह जगह वाइट कलर लगाएँगे, ठीक है। देखिए मैं किस तरीके से लगा रही हूँ, आपको समझ आ रहा होगा। इस तरीके से लगा देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, अब हम ले लेंगे कोई भी राउंड ब्रश में यूज़ कर रही हूँ, टू या वन नंबर आप यूज़ करिए, टू नंबर मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। अब उससे क्या है कि पिंक कलर लगाएंगे और जो हमने लाइट पिंक वाली पेटल बनाई है उसमें नीचे की तरफ से शेड देंगे। ये शेडिंग थोड़ी सी आपको बहुत पेशेंस के साथ देनी पड़ेगी क्योंकि इसमें टाइम लगेगा। फिर हम अच्छे से शेड करेंगे। अच्छा, तो सबसे पहले हमने फ्लावर को फिल किया, फिर मैंने वाइट लगाया जगह जगह, आप देख रहे होंगे सारे पेटल पे नहीं, कहाँ कहाँ लगाना है आपको समझ आया होगा। और उसके बाद शेड करेंगे। तीन स्टेप ये हो गया। उसके बाद अभी हमें और भी करना है कुछ, पहले शेड कर लूँगी, उसके बाद अब हमें चाहिए ज़ीरो नंबर या डबल ज़ीरो का ब्रश आप लेंगे और उसको आउटलाइन करना है। जो हमारी पेटल है उसको आउटलाइन करना है। आउटलाइन करने के लिए मैं डार्क कलर यूज़ करूँगी। अब कौन सा डार्क कलर, पिंक का डार्क, ठीक है। और बहुत ही आराम से पेशेंस के साथ ब्रश पे अच्छा होल्ड रखते हुए हम अपने पेटल को आउटलाइन करेंगे, क्योंकि जो इसका लुक है वो मैटर करता है। थोड़ा सा टाइम लग रहा है कोई बात नहीं, इसका लुक रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। बस आप मैं जैसा स्टेप बाय स्टेप पेंट कर रही हूँ आपको वैसे ही करना है। और हम वन बाय वन अपने पेटल को इस तरीके से करेंगे आउटलाइन। देखिए जहाँ जहाँ आउटलाइन करती जा रही हूँ वो कितना शार्प दिख रहा है। इसी तरीके से आपको भी करना है। ये हमारा लास्ट स्टेप है आउटलाइन वाला, ठीक है। I hope कि आपको इसका शेडिंग का प्रोसेस समझ आ गया होगा। देखिए अब इसमें लुक इसका कितना चेंज हुआ ना, शेड हमने पहले अच्छे से कर लिया, फिर आउटलाइन करेंगे। आपको ये कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगी और आपके अच्छे अच्छे कमेंट पढ़ के मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। अब देखिए जहाँ पे हमने पिंक लगा दिया था, ज़्यादा पिंक लग गया है, वहाँ पे फिर वाइट कलर लेंगे, वही ज़ीरो नंबर के ब्रश में हल्का हल्का लगा दूँगी, क्योंकि हमें कहीं कहीं वाइट भी चाहिए। पहले से हमने इतनी मेहनत क्यों की थी, क्योंकि हमें पिंक और वाइट दोनों का शेड चाहिए। अब आप देख रहे हैं इसका लुक, यही बोलते हैं कि जब आप स्टेप फॉलो करेंगे ना तो फिर आपका बहुत अच्छा बनेगा। अब मैं पराग बना रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैंने डार्क पिंक कलर को फिल कर दिया था, वो ये पर्पलिश पिंक है। मैं इसमें डिटेल दे रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। हाफ ऐसे बनाना है, फुल नहीं। और इसका जो पराग है ना, ये हम रियल, क्योंकि हम रियल लुक पे बना रहे हैं तो इस तरीके से होता है। और फिर बाद वाला जो हमारा आधा पार्ट है वो इस तरीके से हम बनाएंगे कि उसका डायरेक्शन बाहर के साइड होगा और छोटी-छोटी सी लाइन होगी, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद हम लेंगे येलो कलर और पॉलन बनाएंगे। पॉलन बहुत ही छोटा बनाएंगे। आप डबल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ करिए, क्योंकि इसमें जो इसकी पेटल है ना वो खुद ही बहुत छोटी है, तो अगर आपने थोड़ा बड़ा बड़ा सा सा डॉट लगाया तो वो अच्छा नहीं लगेगा। और जो मैं आपको सिंपल फ्लावर वगैरह बताती हूँ तो उसमें तो अच्छा लगेगा, बट इसमें आपको ध्यान रखना है बहुत ही छोटा छोटा सा डॉट देंगे और उसको फिर स्टार की तरह हम लोग थोड़ा सा जगह जगह से फैलाएंगे या फिर हम थ्री डॉट भी दे सकते हैं इस तरीके से। समझ आ गया होगा आपको, I hope. आपको ये वीडियो कैसे लग रही है मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो मैंने बनाई थी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे। अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपके पसंद का कोई फ्लावर पेंट करूं तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं बनाऊंगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। ऐसी ही ज़बरदस्त वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.